नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल को आईएल एंड एफएस मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने सम्मन किया है। मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही एजेंसी ने उन्हें सुबह 11 बजे दफ्तर बुलाया है। पार्टी का बयान दक्षिण मुंबई में बलार्ड स्टेट स्थित ईडी के कार्यालय में दर्ज किया जा सकता है। ईडी के नोटिस पर एनसीपी नेता ने कहा कि उन्हें ईडी का नोटिस मिला है। मेरा मामले से कोई लेना देना नहीं, मैंने उनसे कोई लोन नहीं लिया, मैं जांच में सहयोग करूंगा। उन्होंने एजेंसी को पत्र लिखकर समय मांगा है क्योंकि उन्हें परिवार की कुछ शादियों में शामिल होना है। जयंत पाटिल शरद पवार के करीबी हैं। एजेंसी इस मामले में कोहिनूर कंस्ट्रक्शन को दिए गए कर्ज के मामले में राज ठाकरे से भी पूछताछ कर चुकी है। ईडी ने 10 मई को ही दो पूर्व ऑडिटर फर्मों बीएसआर एंड एसोसिएट्स और डेलाइट हॉकिंस एंड सेल्स के कैंपस में रेड की थी। एजेंसी ने दोनों फर्मों पर यह सर्च ऑपरेशन पीएमएलए के प्रावधानों के तहत चलाया था। एजेंसी के सूत्रों के मुताबिक सर्च ऑपरेशन के दौरान कई कर्मचारियों से सवाल किए गए और कुछ संदिग्ध दस्तावेज भी जब्त किए गए हैं। ईडी के सूत्रों ने बताया कि आईएल एंड एफएस में कथित तौर पर घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग का मामला साल 2019 में सामने आया था। पहले लोकल लेवल पर जांच हुई, जिसमें मिले तथ्यों के आधार पर 2019 में ही ईडी ने जांच शुरू कर दी। तब आईएलएफएस ग्रुप की कंपनियों आईआरएल, आईटीएनएल के अलावा इन कंपनियों में तैनात अधिकारियों के खिलाफ दिल्ली पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ने केस दर्ज किया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।